हलो दोस्तों मैं हो अनुश्वर आप देख रहे हैं न्यूस 24 का डिजिटल प्लाटफ़ॉर्ब क्रिकेट की दुनिया में महेंदर सिंग धोनी एक जाना पहचाना नाम बन चुके हैं क्रिकेट की दुनिया में मशूर होती ही उन्हें ना जाने कितने निकनेम दिये गए जैसे काप्टन कूल, राची के राचकुमार और जाने क्या क्या लेकिन राची के इस राजकुमार ने ना सिर्थ दुनिया में इस राज्य को शोहरत दिलाई बलकि इस राज्य के खजाने को भी वो लगातार भरते रहें जी हाँ, महिंदर सिंग धोनी यानि की इंडियान क्रुकेट टीम के पूर्व कप्तान महिंदर सिंग धोनी एक बार फिर राची के सबसे अधिक इंकम टैक्स देने वाले टैक्स पेर बन गए है वित्तिकत आयकर देने वाले करदाताओं में वे लगातार तीन साल से राज्य में अवल आ रहे हैं इस वित्तियवर्ष में उन्होंने अब तक 28 करोड रुपए इंकम टैक्स के रूप में भुक्तान किये हैं धोडी निस से पहले 2017-18 में 10.93 करोड और 2018-19 में 12.17 करोड टैक्स दिये थे आयकर विवाग ने बताया कि सबसे अधिक इंकम टैक्स देने के मामले में राज्य की टॉप कमपनियों में CCL राची सबसे उपर है कमपनिय ने विवाग को इस वित्तिय वर्ष में 1100 करोड रुपे का भुक्तान किया है बेरहाल धोडी ने ये एक बार फिर साबित कर दिया है कि वो ना सिर्फ एक बहतर बहतरीन खिलाडी है बलकि वो एक आम आदमी के तौर पर जिम्मिवार और इमानदार नागरिक है